हेलो स्टुडेंट स्वागत आपका फिर से हमारी यूटूब चैनल बीएस नर्सिंग रोचेस इन्फोर्मेशन में दोस्तों बीएस नर्सिंग, एमेस नर्सिंग, फार्मेसी, डीमल्टी सभी परकार के न्यूज जन अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सस्क्राइब कर ले और बेल आइकन प्रेस करें इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BMLT के बारे में पिछले वीडियो में हमने बात की थी DMLT के बारे में अभी तक आपने अगर वीडियो नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है आप वापर जाकर DMLT की पूरी जानकारी ले सकते हो अब हम बात कर लेते हैं BMLT कोर्स के बारे में इस वीडियो में हम आपको बताएं कि BMLT कोर्स क्या है इसकी फुल पूरम क्या होती है ये कितने साल का कोर्स होता है इसकी योगजेता और फिस कितनी हैं कौन कौन सी सरकारी को लेजे इसका एडमिसर परोसेज और जोब इसको क्या है BMLT course हिंदी में होता है या इंगलीज में यह सब कुछ पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो में हम बताएंगे तो आप वीडियो को पूरा देख ले और BMLT के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करें तो student अब हम इनके बारे में जान लेते हैं तो student BMLT एक graduation course है इसका full form bachelor in medical laboratory technology होता है BMLT course तीनियर्स का course होता है इसमें 6 मन्त की internship होती है BMLT का important part हम जान लेते हैं BMLT course करने के लिए क्या योगेता होनी चाहिए तो student BMLT course करने के लिए आपको बारी पास करना होगा biological group से अगर आपके पास mathematics है तो आप BMLT नहीं कर सकते हैं और 12th class में STAC वालों के 45% marks और other category के minimum 50% marks होना जरूए तब ही आप BMLT course कर सकते हो अब जान लेते हैं कि BMLT करने में कितना खर्चा लगता है तो student सभी college की fees अलग अलग होती है जैसा कि student किसी college की fees है 20,000 से एकलाब 20,000 तक ये first year की fees है तो किसी college की fees 80,000 होती है इस परकार अलग-अलग college की अलग-अलग fees होती है ये fees हमने बताईए वो private college की है आपका total खर्चा 3 एर का private college में 3 से 4 लाग रुपे लग सकते है अब हम बात करते हैं गोरेंट college में कितनी fees लग सकती है फस्ट एर की fees होती है वो 20 से 25,000 रुपे होती है तो गोरेंट college में आपका कापी खम कर्शा होता है अब हम जान लेते हैं कि BMLT में admission का process क्या है तो इस्टुडेंट इसमें 3 process होते हैं फस्ट है entrance exam के थुरू आपको एक exam देना होगा उसमें जो marks आएगे उसके थुरू आपका admission होगा इस exam में आपको 12th class के ही क्यूशन पूछे जाएंगे उसके आदार पर आपका college प्राप्त होगा second होता है merit list के आदार पर कुछ private college ऐसे होते हैं जिसमें merit list बनाए जाती है 12th class के आदार पर और उसके बाद direct admission लिया जाता है तीसरा जो admission का process है वो है direct admission इसमें donation देकर आप direct college में admission ले सकते हो अब जान लेते कि BMT course English में होता है या Hindi में तो student BMT course टोटल English में होता है हिंदी में नहीं होता है तो अगर English अच्छा है तो आप BMT course कर सकते हो अगर आपका English week है फिर भी are BMT course कर सकते हो अब हम बात कर लेते हैं BMLT course के syllabus के बारे में तो student जेसा कि आप देख पारे हो हूँ यह है BMLT first year का syllabus इसमें total 8 subject है 1st है hymen physiology 2nd है hymen anatomy 3rd है biochemistry 4th है health education and communication 5th subject है terminology and general part of the body 6th है muscular skeletal system 7 है respiratory system और 8 है digestive system तो यह first year का syllabus था यह सब कुछ आपको first year में पढ़ना पढ़ता है अब हम बात कर लेते हैं BMLT second year syllabus के बारे में जैसा कि आप देख पारे हो यह है BMLT second year का syllabus इसमें आपको first पर है pathology second है microbiology third है clinical hematology fourth है immunology and serology वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है लेकिन student आपको इस video में पूरी जानकारी हम BMLT के बारे में बता रहे हैं तो आप वीडियो को पूरा देखें और पूरी जानकारी BMLT कोर्स के बारे में प्राप्त करें अब बात कर लेते हैं third year के syllabus के बारे में एथिर्टेस सिख से एडवांस्ट डियागनोस्टिक टेक्निक्विज सेवने क्लिकल एंडोक्राइनोलोजी एंड टॉक्सोलोजी एट नमबर पर है डियागनोस्टिक मॉलीकूलर बाइलोजी 9 नमबर पर है स्टेनिंग ओव कर्बाएडरेट 10 नमबर पर है डिवर्श्ट्रेशन ओप मिनरास अगड्रु एंड पिग्मेंट इन द seldom इसेवन नमबर पर है Одटोयोम्योड्टि सार्डर12 नमबर पर है डॉमेनेस्ट्रेशन ओप नुकलाई एसिड तेरवी नंबर पर है इम्मिनोस्टो केमेस्ट्री तो इस्टुडेंट यह सब्जेक्ट थर्ड एर का है तो हमने सलेवस के बारे में बात कर लिए प्यमेल्टी में थर्ड एर तक सलेवस होता है जो हमने आपको बता दिया है अब तो इसकी सेलेर जो मिलती है फिक्स तो नहीं बता सकते लेकिन अप्रॉक्समेंटली फर्स्ट टाइम जो सेलेर मिलती है वो मिलती है दस से पंदराजार रुपे इसके बाद आपकी सेलेरी बढ़ जाती है अगर आप प्लेव में अच्छे से प्रेक्टिकल कर पाएंगी जोब स्कॉप केरियर बीमल्ट में बहुत अच्छा होता है एक तो बीमल्ट कोर्स जो की गरेजुएशन कोर्स है इसमें आपको एक डिगरी मिल जाती है इसके बाद आप बीएड करके टीचिंग लाइन में भी जा सकते हो लेकिन टीचिंग लाइन में बहुत कम स्टुडे करते हैं और इसमें जोब भी जल्दी मिल जाती है तो स्टुडेंट इस वीडियो में हमने आपको पूरी डिटेल बता दिये बीमल्ट के बारे में अगर आभी भी किसी परकार का डाउट हो तो हमें कमेंट करके बताए अगर स्टुडेंट आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें कमेंट करें और दोस्तों के साथ सेयर करें इसके लाव स्टुडेंट आप चाते हैं कि बीमल्ट की कौन-कौन सी कोलेज है तो उसके बारे में हम बता देंगे आप कमेंट करके हमें बताए अगर दोस्तों आपने अभी तक बीमल्ट के बारे में वीडियो न ग्जाए न चाते हो तो उसके लिए आपको यह बुक खरीदने होगी बहुत यह अच्छी बुक्स है लिंक डिस्क्रिशन में दिया गया है अगर आप निट का एंट्रेस लिए यह बुक्स आपके लिए बैस्ट रहेगी जोकि कि इंदी मेडियम की है इसका लिंक भी डिस्कृिपृपशन में दिया घया आप जाकर खरीश सकते हो अगर बेस्ट नर्सिंग और ग्रेज़े में देना चाहते हो इसका लिंग भी भी ये बुक्स का आपको खरीदने होगी इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है जो जो बुक्स हमने आपको बताइए वह बहुत यह अच्छी बुक्स है आप इनको पढ़ कर आज़ानी से एकजाम पास कर सकते हो तो जल्दी से खरीद लेजिए लिंक डिस्क्रि गुरूप है जैसा कि श्ट्ट्ट आप देख पारे हो ब्यास नर्सिंग आरे इस इनफोर्मेशन यह हमारा टेलग्राम गुरूप है इस गुरूप में आपको ब्यास नर्सिंग फ़स्ट एर से लेकि फौर्थ यर तक आल बुक्स और पीडिया नौट्स मिलेंगे जो कि आ अगर आप लिंक से जोइन नहीं हो सकते हो तो टेलग्राम गुरूप ओपन करके ब्यास नर्सिंग आरे इस इनफोर्मेशन सर्च करना उसके बाद आप इसमें जोइन हो सकते हो और आप बुक्स और पीडिया नौट्स बिल्कुल फिर में ले सकते हो और अपनी तयारी अच वीडियो में